Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको chicken Frankie बना के दिखाऊंगी। ये एक बहुत ही टेस्टी स्ट्रीट फूड होता है और लोगों को बहुत पसंद होता है। इसे घर पे भी बहुत इजीली आप बना सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दो तरह की चिकन फ्रैंकीज बना के दिखाऊंगी। एक है chicken cheese Frankie और दूसरी है chicken mayonnaise Frankie. तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले मैं इसका डो रेडी करूंगी। इसके लिए मैंने एक बोल में दो कटोरी मैदा लिया है। अब नमक डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। दो चम्मच दही और डेढ़ छोटे चम्मच तेल। आप इसकी जगह घी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। ये आपको मैदे में अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा, नहीं तो हमारा डो अच्छा नहीं बनेगा। और जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो धीरे-धीरे इसमें पानी डालिएगा। पानी एकदम से ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो ये डो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा और हमारे फ्रैंकीज बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। और हमारा डो एकदम हार्ड भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो फ्रैंकी का जो हमारा हमारी रोटी है वो बहुत कड़ी बनेगी। तो इस तरह से धीरे धीरे आप पानी डालिए और उसको चेक करते जाइए। हमारा जो डो होगा वो रोटी के डो से थोड़ा सा ज़्यादा सॉफ्ट होगा। जब इस तरह से हमारा डो रेडी हो जाएगा तो एंड में थोड़ा सा ऑयल लीजिएगा और ऊपर से उसमें डाल दीजिएगा। अब मैं इसको आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रख दूंगी। हमारा डो रेडी है। मैंने यहाँ पे 400 ग्राम चिकन लिया है और उसके सिर्फ छोटे-छोटे टुकड़े काटे हैं और एक फोर्क से उसको अच्छी तरह से पोक कर लिया ताकि हमारा मैरिनेशन हर पीस में एकदम अंदर तक चला जाए। मैं मैरिनेशन के लिए यूज़ करूँगी दही, तेल, मस्टर्ड ऑयल मैंने लिया है, हल्दी, नमक, धनिया powder, red chilli powder, ginger garlic paste. मैंने मसालों में लिया है चिकन मसाला, जीरा पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला और ब्लैक पेपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका मैरिनेशन। ये हमारे चिकन में जो भी मसाले थे इन सबको मैं डाल लूँगी। इस तरह से मैंने यहाँ मसाले डाल लिए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी दो छोटी चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट, दो चम्मच दही और एक चम्मच मैं मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। इससे हमारा मैरिनेशन बहुत ही अच्छा हो जाएगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसमें डालूंगी एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर छोटा चम्मच और सॉल्ट टू टेस्ट। आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, आपको जितना सही लगेगा। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी ताकि हमारे सारे मसाले चिकन में अच्छी तरह से चले जाएं। और जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा उसके बाद मैं इसको कम से कम एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दूंगी। चिकन अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है। अब मैंने यहाँ पे एक नॉन स्टिक पैन लिया है ताकि हमारा जो चिकन का मसाला है वो कंटेनर में चिपके नहीं, तो हो सके तो आप भी नॉन स्टिक पैन ही लीजिएगा। मैंने इसमें तीन चम्मच तेल डाला हुआ है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम चिकन के पीसेस इसमें डाल देंगे और उनको अलग-अलग सेपरेट करते जाएंगे ताकि हमारे चिकन के पीसेस सारे नीचे से अच्छी तरह से सिक पाएँ। तो देखिए कुछ इस तरह से मैंने सारे पीसेस इसमें डाल दिए हैं। अब मैं इसको ढक दूंगी और पाँच मिनट के लिए इसको धीमी आंच पे सेकेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम चिकन के पीसेस को चेक करेंगे और मैंने सारे पीसेस को इस तरह से पलटा लिया है। देखिए इसमें काफ़ी पानी आ चुका है। बहुत अच्छा है, हमको अलग से पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये इसी पानी में आराम से पकता जाएगा। अब हम लिड को फिर से बंद कर देंगे और पाँच मिनट के बाद फिर से चेक करेंगे। टोटल दस मिनट हो चुके हैं हमारे चिकन को पकते हुए। अब मैं फिर से इसको चेक करूंगी। देखिए यहाँ पे काफ़ी पानी आ चुका है, इसलिए मैं फ्लेम को फुल पे कर रही हूँ और सारे पीसेस को हम फिर से पलट लेंगे। देखिए ये पीसेस कितने अच्छे लग रहे हैं और काफ़ी हद तक पक भी चुके हैं। बस हम थोड़ी देर इसको फिर से ढकेंगे और दो मिनट तक और पकाएंगे। ये देखिए हमारे पीसेस अच्छी तरह से पक चुके हैं और इसका मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। पानी भी अब इसमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं दिख रहा है। यदि आपको लगे कि आप जब ये चिकन बना रहे हैं इसमें थोड़ा पानी लग रहा है तो फ्लेम को फुल कर लीजिए। पानी जितना भी एक्स्ट्रा होगा उसको निकाल लेंगे हम, नहीं तो हमारे फ्रैंकीज गीले बनेंगे। इस तरह से देखिए मैंने चेक किया है कि चिकन पीसेस अच्छे से पके हैं कि नहीं, तो आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से पक चुके हैं और हमारा फ्रैंकी का जो चिकन मसाला है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हम फ्रैंकी का पराठा तैयार करेंगे। देखिए हमारा डो अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम थोड़ा सा ड्राई मैदा लगा के अच्छी तरह से इसको एक बार और मसल लेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयां बना लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने लोइयां काटी हैं, तो दो कटोरी मैदे से जो हमने डो बनाया था उससे यहाँ पे मैंने छः लोई काटी हैं, तो हमारी छः फ्रैंकी जिससे बन सकती हैं। तो आप भी इस तरह से पूरी लोइयां पहले से ही बना के रख लीजिए, तो आपको आइडिया रहेगा कि कितनी फ्रैंकीज बनने वाली हैं।
अब मैं ड्राई फ्लावर लगाते हुए इसको इस तरह से बेल रही हूँ और मैं इसको काफ़ी पतला बनाऊँगी ताकि हमारी जो फ्रैंकी का बेस है वो बहुत अच्छा लगे। मोटा बिल्कुल भी अच्छा स्वाद नहीं देगा, तो आप भी इसको काफ़ी पतला बनाइएगा। यदि आपका पराठा गोल नहीं बनेगा तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि फ्रैंकी में इम्पॉर्टेंट होती है उसके अंदर की फिलिंग, उसके शेप से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। हमारा फ्रैंकी का मसाला जितना अच्छा होगा वो उतनी ही टेस्टी बनेगी। जब तवा हमारा गर्म हो जाएगा तो इसको हम इस तरह से डाल देंगे। जब तक वो हमारी एक फ्रैंकी का पराठा रेडी होएगा तब तक मैं यहाँ पे दूसरा भी बेल के रख ले रही हूँ। देखिए इस तरह से जब उसमें स्पॉट्स बनने लगेंगे तो उसको पलट देंगे और इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ और उसको ऐसे दोनों तरफ से आप सेकते जाइएगा। पराठे के मैंने दोनों तरफ तेल लगाया है और फ्लेम को स्लो रखा है ताकि हमारा जो फ्रैंकी का पराठा है वो जले नहीं और दिखने में भी वो अच्छा दिखना चाहिए, तो उसको स्लो पे सेकेंगे। जब ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिक जाएगा तो मैं इसको एक प्लेट पे निकाल लूँगी। अब मैं यहाँ पे दूसरा पराठा भी बना के दिखाऊंगी, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैं यहाँ दो तरह की फ्रैंकी बनाने वाली हूँ, तो मैं दूसरा पराठा भी रेडी करके यहाँ पे रख लेती हूँ। देखिए ये इसमें भी अच्छे अच्छे स्पॉट्स आ गए हैं, तो मैंने इसको पलट लिया है। अब इसमें तेल लगाऊंगी और फिर से इसको टर्न करके दूसरी तरफ से भी सेकेंगे। जब अच्छी तरह से ये सिक जाएगा तो इसको भी हम निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा पराठा और ये बहुत ही सॉफ्ट है। गैस को बंद कर दिया है मैंने क्योंकि हमारे दोनों पराठे रेडी हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे फ्रैंकी की स्टफिंग करूँगी। ये देखिए हमारे पराठे ऑलरेडी रेडी हो चुके हैं और ये चिकन देखिए कितना अच्छा लग रहा है। साथ ही मैं यूज़ करने जा रही हूँ ग्रेटेड चीज़ और ये है स्वीट अनियन सॉस। अब मार्केट में इजीली मिल जाता है पर ये टोटली ऑप्शनल है। ये है चीज़ स्प्रेड, किसी भी कंपनी का ले लीजिए। ये है मेयोनीज, लेटस और यहाँ पे मैंने अनियन को और बीटरूट को ऐसे विनेगर में डाल के रखा हुआ है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है हमारे फ्रैंकी का और देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा लग रहा है। प्लीज़ ट्राई कीजिएगा। पहले मैं मेयोनीज Frankie बना रही हूँ, तो इस पर मैंने सबसे पहले पराठे के ऊपर चीज़ स्प्रेड लगाया है और इसके बाद मैं चिकन के पीसेस रख रही हूँ। ये देखिए इस तरह से एक एक करके ऐसे चिकन के पीसेस रख दीजिए। और यहाँ पे मैं एक जंबो Frankie बनाने वाली हूँ, तो ये काफ़ी बड़ा होने वाला है। चिकन पीसेस रखने के बाद मैं इसके ऊपर रख रही हूँ बीटरूट और रिंग अनियन। ये बहुत ही अच्छी लगेंगी क्योंकि ये विनेगर में डली हुई थी। साथ ही में मैंने इसके ऊपर रखा है लेटस और एंड में मैं इसके ऊपर डालूँगी खूब सारी मेयोनीज़, क्योंकि ये तो mayonnaise Frankie है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है जैसे ही हमने इसके ऊपर मेयोनीज़ रखा है। इस तरह से पूरा मेयोनीज़ अच्छी तरह से फैला लेंगे और हम इसको बंद करेंगे। बस फोल्ड किया और हमारा फ्रैंकी रेडी है। अब मैं बनाऊंगी चीज़ फ्रैंकी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं चीज़ स्प्रेड लगा रही हूँ। इस तरह से अच्छी तरह से फैला लेंगे और फिर इसके ऊपर चिकन के पीसेस रखेंगे। एक एक करके देखिए मैंने ऐसे चिकन के पीसेस रख लिए हैं। अब मैं इसके ऊपर स्वीट अनियन सॉस डाल रही हूँ, जो कि मैंने आपको बताया था ऑप्शनल है। ये मुझे चीज़ के साथ अच्छा लगता है इसलिए मैं डाल रही हूँ। अब मैं इसके ऊपर डालूंगी ग्रेटेड चीज़। ये देखिए खूब सारा चीज़ डालेंगे इसमें। फिर मैं इसके ऊपर डालूंगी अपनी अनियन रिंग्स और बीटरूट। अब इसके ऊपर रखेंगे लेटस और एंड में मैं इसके ऊपर थोड़ा सा और चीज़ डालूंगी। ये देखिए बहुत ही अच्छा लगेगा, एकदम चीज़ी चीज़ी। बस इसको फोल्ड कीजिए और आपका फ्रैंकी रेडी है। ये देखिए हमारी दोनों फ्रैंकीज बनके तैयार हो गई हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।